हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। यदि आप सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं तो EDUCATION DEPARTMENT की तरफ से vacancy आई है, परमानेंट सरकारी नौकरी शिक्षकों की भर्ती है। सैलरी 50,000 पर मंथ जो है आप लोगों की रहेगी। आयु, योग्यता, वेतन और चयन प्रक्रिया क्या रहेगी, ये सारी चीज़ें हम लोग नोटिफिकेशन में चेक करने वाले हैं। कौन-कौन आवेदन कर सकता है, सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर अलाउ रहेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले नोटिफिकेशन हम देखेंगे, vacancy कहाँ से जारी हुई है, ये सारी चीज़ें हम समझने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें समझते चलिए। तो ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ग्रेजुएशन पास कर ली है और साथ में उनके पास डिप्लोमा है एलिमेंट्री एजुकेशन में, डीएलएड किया है, बीटीसी किया है, एसटीसी किया है, जिस भी नाम से आपके राज्य में जानी जाती हो, जो कि दो साल से कम का नहीं होना चाहिए, साथ में सीटेट paper वन आपका क्वालिफाई है, तो आप इस भर्ती के लिए एलिजिबल हो जाते हैं। vacancy आई है EDUCATION DEPARTMENT चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से ये vacancy है। जूनियर बेसिक टीचर, प्राथमिक शिक्षकों की ये भर्ती आई है, परमानेंट vacancy है। ओपनिंग date है ऑनलाइन एप्लीकेशन की 24 जनवरी 2024, क्लोजिंग date रहेगी 19 फरवरी 2024। सबसे पहले आप देखें कितनी vacancy निकाली गई है। इससे पहले जो है यहाँ से एनटीटी टीचर्स की vacancy आई थी, जो कि आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बताई भी गई थी। ये vacancy प्राथमिक शिक्षकों की है। जनरल की 179 सीटें हैं, ओबीसी की 94 है, एससी की 84 है, 39 ईडब्ल्यूएस की है और टोटल तीन सौ छियानवे पदों पर ये vacancy निकाली गई है। आप सभी जानते हैं कि बीएड वाले प्राथमिक भर्ती के लिए बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं है। प्राथमिक शिक्षक की जो भर्ती आती है तो यहाँ केवल और केवल डीएलएड, बीटीसी, डीएड, एसटीसी वाले ही जो है आवेदन कर सकते हैं। पे मैट्रिक की अगर बात करें तो काफ़ी अच्छी सैलरी रहेगी, सरकारी नौकरी है, लेवल सिक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर सैलरी आपकी रहने वाली है। फिफ्टी थाउजेंड तक सैलरी आपकी यहाँ पर होगी। सिलेक्शन कैसे रहेगा तो बहुत ही सरल है। एक आपका एग्जाम होगा, ऑब्जेक्टिव टाइप जो है आपका test लिया जाएगा और आ, अगर आप इसको क्लियर कर लेते हैं तो मेरिट लिस्ट जो है तैयार होगी और फिर आपका जो है सिलेक्शन होगा। ठीक है, कोई इंटरव्यू वगैरह ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं है। डेढ़ सौ मार्क्स के आपके जो है क्वेश्चन paper रहेगा, जिसमें क्या पूछा जाएगा, जनरल अवेयरेंस, रीजनिंग, इसके अलावा जो है numerical ability, arithmetical, teaching aptitude, ICT, computer के जो है कुछ question, English, Hindi, Punjabi, mathematics, general science and social science. तो ये आपका जो है रहेगा। डिफिकल्टी लेवल जो है तो यहाँ पर टेंथ स्टैंडर्ड तक का ही पूछा जाएगा। फोर्टी परसेंट जो है आपके मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स रहेंगे। नेगेटिव मार्किंग एग्जाम में बिल्कुल रहेगी। आपका क्वेश्चन paper हिंदी और इंग्लिश बायलिंगुअल लैंग्वेज में होगा।
एज लिमिट यहाँ पर क्या रहेगी? तो एज लिमिट जो है 21 से लेकर सैंतीस वर्ष तक के कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। Relaxation to S C O B C ex serviceman P W V D and other category candidate, इनको जो है एज में रिलैक्सेशन दिया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया और चंडीगढ़ एडमिनिस्ट्रेशन के जो रूल हैं उसके अकॉर्डिंग। नेक्स्ट प्रोसीजर जो है यहाँ पर बिल्कुल आपको जब आप फॉर्म भरेंगे ऑनलाइन एप्लीकेशन का, जो कि 24 जनवरी से स्टार्ट होंगे, तब आप जो है इनको देखेंगे। एप्लीकेशन फीस कितनी लग रही है? तो वन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो सभी कैटेगरी की लग रही है, एससी को छोड़कर। इनकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ लग रही है, बाकी सभी कैटेगरी की वन थाउजेंड रुपीज़ है। ये इसकी जो है मेन वेबसाइट का लिंक है, जहां आप लोग नोटिफिकेशन को चेक कर सकते हैं और आवेदन कर सकते हैं, जो कि 24 जनवरी से स्टार्ट होंगे। यहाँ दोबारा से ये चीज़ दे दी गई है, online filling and submission of application 24 January 2024, last date 19 February 2024, last date जो है एप्लीकेशन फीस की जमा करने की 22 फरवरी 2024। तो ये महत्वपूर्ण चीज़ें जो कि मैंने आप लोगों को बता दी है। लिंक मैं आप लोगों को शेयर कर दूंगी ताकि जो कैंडिडेट प्राथमिक शिक्षक बनने के योग्य हैं, आवेदन करना चाहते हैं, तो बिल्कुल आवेदन करिएगा। सबसे पहले जो है मेन वेबसाइट पर चले आए, department of education Chandigarh administration, और यहाँ पर डेली सर्कुलर में सबसे ऊपर आपको दिखेगा रिक्रूटमेंट नोटिस, एडवर्टीजमेंट नंबर है ये six oblique two thousand twenty three. इस पर आप लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पर रिक्रूटमेंट नोटिस है तो इसको आपको ओपन करना होगा, नोटिफिकेशन आपके सामने होगा, इसे आप अच्छे से पढ़ लेंगे। उसके बाद ही जो है आप लोग 24 जनवरी से फॉर्म स्टार्ट होंगे और आप भर पाएंगे। तो अच्छे से जो है देखिएगा, दोबारा से पढ़िएगा, क्योंकि एप्लीकेशन फ़ीस वापस नहीं होगी। वन थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर एप्लीकेशन फ़ीस लग रही है। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.